हेलो फ्रेंड, JYOTI KITCHEN में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। घर घर में गणपति बप्पा पधारे तो उनके लिए नए नए प्रकार के टेस्टी हेल्दी मोदक का प्रसाद बनाना तो बनता है। तो मैं आज ऐसे मोदक की रेसिपी लाई हूँ जिसे न फ्राई किया है न मोल्ड से बनाया, बल्कि मैंने स्टीम देकर बनाया बिना चावल के आटे से। इस अनोखे मोदक की रेसिपी अगर आपने यूट्यूब पर देखी होगी तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ। तो चलिए शुरू करते हैं अनोखे मोदक की रेसिपी बनाना। एक कप गुड़ लिया, आधा कप पानी डाल के इसे मैंने भिगो दिया था। अब इसको छान लेंगे जिससे इसकी डंडी कचरा निकल जाएगा। दो कप नॉर्मल वाला आटा ले लेंगे जिसे आप रोज़ चपाती बनाते हैं। वन फोर्थ कप इसमें सूजी डालेंगे। सूजी डालने से मोदक बहुत बढ़िया बनते हैं। एक बार इस तरीके से बनाएं। वन फोर्थ कप घी डाला है मोयन के लिए। अच्छी तरह मिक्स करके इसके नरम आटा गूंद कर दस मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे, थोड़ा सा घी लगाकर। प्लीज़ रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर मेरे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी बजाना ना भूलें। अब स्टफिंग की तैयारी करते हैं। बिना तेल घी के तिल भून लेंगे। चट चट की आवाज़ आती है भूनते समय। तिल डालने से बहुत बढ़िया मोदक बनते हैं। एक बार ज़रूर बनाएं तिल वाले मोदक। दो कप दो चम्मच मैंने खसखस डाली, इसे भी बिना तेल घी के रोस्ट करेंगे और इसका पाउडर बना लेंगे। दो चम्मच देसी घी डालेंगे। काजू बादाम पिस्ते इसको भी अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे और दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। इसकी मात्रा टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और भी ड्राई फ्रूट मिला सकते हैं इसमें। किशमिश डालेंगे, जल्दी फ्राई हो जाते हैं इसलिए मैंने बाद में डाले। किशमिश डालने से बढ़िया टेस्ट आएगा। कोकोनट का बूरा डालेंगे, आप चाहे तो सूखा नारियल भी ग्रेट करके इसमें डाल सकते हैं। रोस्ट करने से नारियल को शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है, बहुत दिनों तक मोदक ख़राब नहीं होते। ये देखिए अच्छी तरह भुन चुका है, ठंडा हो चुका है। अब इसमें ड्राई फ्रूट का चूरा, इलायची पाउडर, तिल, खसखस और गुड़ का बूरा मिलाएंगे मिठास के लिए। आप चाहे तो नॉर्मल गुड़ भी मिला सकते हैं या पीसी चीनी भी मिला सकते हैं, पर गुड़ के बूरे से एक बार ज़रूर फ्रेंड्स बनाएं, बहुत बढ़िया मोदक बनते हैं। मैंने इसी तरीके से हर बार बनाए हैं और बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। इससे चिपचिपापन नहीं होता। इसकी मात्रा कम ज़्यादा टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं। वो दो चम्मच तीन चम्मच इसमें घी डालेंगे, घी से और भी बढ़िया स्वाद आएगा। और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब ये ठंडा होने के लिए रख देंगे। गूंधे हुए आटे की छोटी छोटी लोई काटेंगे और पेड़े बनाएंगे। थोड़ा सा घी लगा के दोबारा इसे थोड़ा एक जैसा कर लेंगे। ऊपर से भी मिठास रहेगी, अंदर से भी मिठास रहेगी। छोटी छोटी आप अपने अनुसार लोई काट ले इसकी। और इसे फ्राई भी नहीं किया मैंने, केवल स्टीम देकर बनाया है। पूरी के आकार में बेल लेंगे, थोड़ा सा घी लगा देंगे जिससे चिपकेगा नहीं। और थोड़े तिल लगाएंगे जिससे मोदक देखने में बहुत बढ़िया लगेंगे। खसखस भी लगा सकते हैं आप।
ये देखिए कितनी खूबसूरती भर जाती है तिल लगाने से। आप कटोरी से काट लेंगे, एक जैसे मोदक बनेंगे साइज़ में। आप चाहे तो वैसे भी बना सकते हैं। पेठे के मोदक की रेसिपी मेरे चैनल पे देख सकते हैं। अब ये स्टफिंग की सामग्री भर देंगे। देखिए इस तरह बंद करना है जिससे मोदक की कली अलग अलग दिखे। ये देखिए कितना बढ़िया मोदक बना है। सभी को इसी प्रकार बना लिया मैंने। पानी को गर्म होने के लिए रख दिया था। अब ये छन्नी में इसे रख देंगे। थोड़ा सा घी लगा लेंगे जिससे ये चिपकेंगे नहीं मोदक। आप चाहे तो इडली के सांचे में भी बना सकते हैं या ढोकले के सांचे में भी बना सकते हैं। अब ये सभी मोदक को 10-12 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए रख देंगे। आप इसे फ्राई भी कर सकते हैं, पर इसे स्टीम देकर बनाने से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। और ये घी के साथ सर्व किए जाते हैं। आप गणपति बप्पा को घी के साथ सर्व करें। और भी रेसिपी मेरे चैनल पे आप देख सकते हैं। मेरी रेसिपी कैसे लगती है ज़रूर बताएँ कमेंट बॉक्स में। एक बार तो फ्रेंड ज़रूर बनता है बनाना। और मुझे ज़रूर बताएँ कि आपने पहली बार देखी क्या ऐसे मोदक। ये महाराष्ट्र में ऐसे दिए बनाए जाते हैं, दिए की अमावस्या के समय। इसने मैंने स्टफिंग भर दी है। ये देखिए कितना बढ़िया मोदक बना है। सभी निकाल लेंगे और घी के साथ सर्व करेंगे। और भी देखते रहिए मेरी हेल्दी टेस्टी रेसिपी मेरे चैनल को, चैनल पर JYOTI KITCHEN को। ये देखिए कितने बढ़िया बने हैं बिना चावल के आटे के। Thank you for watching.